आल्राइट गाइस तो आज इस वीडियो के अंदर हम सबसे पहले बात करेंगे एक हिडन इंडियन टैलेंट के बारे में दोस्तो इन बॉडी विल्डर का नाम है रूहुत यागी जो की कंपीट करते हैं मैंस फुजीक डिवीजन से और रिसेंटली इनको नोटिस किया जाता है बिक फिट क्लासिक दोजार तेईस में आप लोग देखें कि इनके पास में काफी जाला इस्टेंडर्ड फिजीक है अबरॉल सेरेटिस एंड ओब्लीक्स मसल्स इनके बहुत ही अच्छी तरीके से विजिवल है और चेस्ट एरिया भी इनका एक्टम पर्फेक्ट है और बात की जाएगा इस मैंस फिजीक कैटिगरी में जो स्ट्रक्शर होता है उसकी तो सोल्डर तु वैस्ट वाला जो स्ट्रक्शर है वो भी इनका बहुत ही प्याला लगता है तो आज दोस्तों हमको एक ऐसा बॉडी विलर देखने को मिला है जो की आने वाले है कि दो सालों में अपना प्रो कार्ट जीतने का दम रखता है बाकि आप लोग दोस्तों रूत यागी की फिजीक को 10 आउट ओफ 10 के इतने पॉइंट्स देना चाहोगे इसके बारे में आप लोगों का क्या ओपीनियन से आप लोग मेरे को जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताईए तो रीचेंटली ब्रियोन एंसली अपना 3 विक्स आउट होते हुग अपना करेंट फिजीक अपडेट हम लोगों के साथ में शेयर कर देते हैं इस अपडेट के अंदर ओबरल साइस हमको बहुत ज़्यादा इंप्रूव नजर आता है प्लस कंडीशनिंग और मसल्स हार्डनेस भी बहुत अच्छी है इस अपडेट के अंदर आप लुक देखें कि बाइसेप्स फुल्ली पीकड है और चेस्ट एरिया की जो शेप और जो फुल्नेस है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है सोल्डर्स की बात करें तो राउंड शेप बिद गुड साइज हमको यहां अच्छे फाइवर्स भी दिख रहे हैं और आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा लेट्स के बारे में बात करें तो लेट्स मसल्स की जो विद है ना जो वाइडनेस है वो भी एक अच्छे वी टेपर में है और अब दोस्तों थोड़ा से नीचे आएंड बात करने कोर एरिया की तो यहाँ पर एप्स मसल्स अभी से एकदम क्लियरली विजिवल है विद बैक्यूम इसके अलावा गाइस इस अपडेट के अंदर इनके जो लैक्स की क्वार्ट्स मसल्स है ना वो भी बहुत ही जादा इंसेन है इस पेसली आउटर स्वीप मुझे इस अपडेट के अंदर बहुत ही जादा इंप्रेसिब लगी बाकी अगर इस अपडेट को हम लोग compare करने ओर्स कैलेंस की के current अपडेट के साथ में तो हम लोग ये देखते हैं कि दोनों ही bodybuilders की जो physique है न वो अपने अपने genetic structure के हिसाफ से बहुत ही जादा perfect है बट एक hard conditioning की बात करूँ तो पता नहीं क्यों मेरा जो mind है न वो जादा priority दे रहा है ब्रियोन एंसली को बट उर्स के पास में यहाँ पर जो एक wideness है I mean इनका जो physique है न वो एकदम खुल कर जो बहार आती है न बो वाली चीज़ यहाँ पर ब्रियोन को बहुत ही जादा dominate कर रही है तो guys इस साल के Olympia के अंदर ब्रियोन एंसली काफी easily अपने लिए जगा बना लेंगे top 5 के अंदर लेकिन जहाँ बात होगी comparison की तो मुझे नहीं लगता कि यह wheat कर पाएंगे और्स के लेंस की को क्योंकि उर्स के बास में एक अच्छा aesthetic structure है और्स के ब्रियोन भी बहुत एच्छी classic physique bodybuilder है इनके पास में भी एक अच्छी hard conditioning आती है on stage बट आज के टाइम पर जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि judges एक अच्छे wide aesthetic structure को ज़्यादा priority दे रहे हैं तो दोनों के comparison को देखते हुए फिलाल उर्स कैलन्स की अन्वीटे वलें ब्रियोन एंसली के लिए इसके बाद में गाइस अपनी next update आ रहे हमारे current Mr. Olympia champion हादी चूपैन की दरब से तो recently दोस्तो हादी चूपैन अपने ये वाला वीडियो हम लोगों के साथ में share करते हैं और इस वीडियो के अंदर हम लोग ये easily notice कर सकते हैं कि हादी चूपैन का अब death face आना start हो चुका है हाला कि अभी इनका पूरी तरीके से death face निकल कर नहीं आया है जो की आम तोर पर हमको दिखाई देता है जो body willers होते हैं अपने peak week के अंदर बट अब इस वीडियो को देखार दोस्तों हम लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं कि हादी चूपैन की जो body है ना वो बहुत ही जादा condition हो चुकी होगी और वज़ जो इनके last update के अंदर हमको इनकी जो bubble gut वाली problem दिखी थी उसको अगर इनोंने सही कर लिया होगा तो ये definitely बन जाएंगे 2023 Mr. Olympia Champion इसके बाद मैं guys अपनी next update आ रहे है लेरी वील्स की तरफ से जो कि एक बहुत लंबी टाइम के बाद में अपना comeback कर रहे हैं body building के अंदर current update है वो हम लोगों के साथ में share करते हैं जिसमें कि इनका currently weighted 243 LVS और इनका अभी currently ये target है कि ये अपनी इस फिजीक में और 20 LVS तक cutting करेंगे यानि कि जब ये on stage जाएंगे तो इनका target होगा कि ये अपना weight achieve करें है 223 LVS जो कि kgs में होता है 101 kilo के आसपास बाकि इस वीडियो के अंदर जो हमको Larry Wheels की फिजीक नजर आ रही है वो इस समय बहुत ही जादा free की look में है और इसके बाद में जब ये दो हफ़ता के बाद में compete करेंगे अपने competition के अंदर तो ये वहाँ पर हमको एक बहुत ही अच्छे structure और एक बहुत ही जादा aesthetic physique के साथ में नजर आएंगे जो कि जब इन्होंने अपने last competition खेला था ना उसके comparison में बहुत ही जादा impressive physique update होगा और Larry के comeback के लिए दोस्तों आप लोग कितना excited है और last time Larry Wheels ने कौन सी साल में compete किया था आप लोग इसका जवाब मेर को जल्दी से comment box में बताइए इसके बाद में next update आ रहे हैं दोस्तों 3 weeks out वाली Jeremy Podwin की दरब से और अपने current update के अंदर ये बहुत ही जादा harder हम लोगों को नजर आते हैं just because इनकी overall body के अंदर ना हमको बहुत ही अच्छी quality की जो fivers है ना वो अभी से ही notice हो रहे है इसके अलावा men's physique में जो एक अच्छे symmetrical structure की requirement होती है ना उसको भी इनकी body काफी अच्छी तरीके से fill out करती है तो देखना पड़ेगा दोस्तों की अगर ये competition बाले दिन अच्छे से sign करेंगे तो ये definitely crack कर जाएंगे top 10 इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को जाते जाते ना दो body wheelers का एक छोड़ा सा comparison दिखाना चाहूँगा जिसमें की एक है Brandon Curry जो की last year Olympia में आते हैं 4th place पर और दूसरे हैं Samson 12 जो की last year आते हैं 6th place के उपर तो आप लोग enjoy कीजिए इन दोनों की current back update का comparison और मैं आप लोगों मिलता हूँ guys अपनी नई वीडियो के साथ मैं मैं आप लोगों मैं आप लोगों मैं